वो अभूत पूर्व है आपके इस उत्सा ने इस जोस ने मद्य प्रदेश में तै कर दिया है फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार मद्य प्रदेश के बेरे भाई बेहन 17 नवंबर को इतिहास रचने के लिए घर से निकलेंगे यह चुनाव है मद्य प्रदेश के विकास को डबल इंजिन के रफ्तार देने का यह चुनाव है नव जवानों को महलाओं को आगे बढ़ने के नए आउसर देने का यह चुनाव है कॉंग्रेस के लूट और प्रस्टाचार के पंजे को फिर कभी भी मद्य प्रदेश की तिजोरी पर हाथ न लगा देने का आपको याद रखना है कॉंग्रेस का पंजाब छीन ना जानता है लूट ना जानता है और आपका तो अनुभव है जहां जहां कॉंग्रेस आई तबाही लाई मेरे परिवार जनो जैसे जैसे सत्रा नमंबर की तारीक नद्धिक आ रही है वैसे वैसे कॉंग्रेस नेताओं के दाओं की पोल खुलती जा रही है आज हमें पूरे एमपी से रिपोर्ट मिल रही है कि कॉंग्रेस ने हार मान कर खुद को भाग्य भरो से छोड़ दिया है अब सादू मात्माओं के पाद दोरे धागे के लिए जा रहे हैं कुछ नसीब खुल जाए और कॉंग्रेस के जो पुराने लोग है वो तो कहीं नजरी नहीं आ रहे हैं आदे अजूरे मन से वो बेचारे जाते अब क्या करें कॉंग्रेस के कई लोग तो ठान करके घर बैठ गए हैं उनका बहार निकलने का भी मन नहीं कर रहा है हर कॉंग्रेस को लगता है किस मूँ से इन लोगों की बात करें कॉंग्रेस ने मान लिया है कि मोदी की गरड़ के सामने कॉंग्रेस के जूठे बाइदे एक पल भी टिक नहीं सकते हैं साथियों मोदी की गरण्टी का मतलब क्या होता है आज पूरा हिंदुस्तान जानता है अरे पूरे दुनिया भी मानती है कि मोदी की गरण्टी मतलब गरण्टी पूरा होने की भी गरण्टी अब देखिये ये कॉंग्रेस बाले छट पर चड़ चड़ करके चिल्ला रहे थे कि कभी भी जम्मु कश्मीर से आर्टिकल 370 नहीं अटेगा कॉंग्रेस वाले ये भी कहते थे कि तीन तलाग के खिलाप कानुन तो बन ही नहीं सकता कॉंग्रेस वाले हमसे राम मंदिर निर्माण की तारीक पुझा करते थे अरे करतारपूर कोरिडोर के लिए भी सवाल उठाते थे इन लोगों को पता नहीं है ये मोदी किस मिट्टी का बना है ये नर्वदा का पानी पी करके बड़ा हुआ है और हम जो कहते हैं वो करके दिखाते हैं दिखाते हैं ना करके दिखाते हैं ये नहीं दिखाते हैं हर वादा पुरा करते हैं ये नहीं करते हैं और सिने के चोट पर ढंके की चोट पर करते के नहीं करते हैं। कॉंग्रेस ने दसकों तक आदिवासी समाज के वोट बटो रहे, जूठ बोलकर वोट पाएं। लेकिन सडक, बिजली, पानी, स्कूल, अस्पताव, ऐसी सुविधाओं से आदिवासीों को कॉंग्रेस ने हमेशा बंचीत रखा। आप याद रखेगा कॉंग्रेस जो वाइदा करती है, वो कभी पूरा नहीं करती है। आपको याद होगा, पिछली बार कर्ज माफी का वाइदा, सरकार बनने के धेड़ साल बात तक ये लोग पूरा नहीं कर पाए। लूटने में पड़े रहे, वहीं दूसरी तरफ बीजेपी है, जो जीतना वाइदा करती है, उससे भी जादा करने का प्रयास करती है। आप हमारा कोई भी गोशना पत्र देख लीजिए, क्या कभी भी हमने गोशना पत्र में लिखा था, कि हम आदिवासी बेटी को देश की राठपती बनाएंगे। लिखा था कहीं? कहीं नहीं लिखा, लेकिन हमारे दिल में आपकी जगा है। और इसलिए जब मोका आया, तो भाजपा आदिवासी गवरों को मान देती है, आपकी भावनाओं को समझती है। और इसलिए एक आदिवासी बेटी, गाउं में पैदा हुई बेटी, गरीप परिवार में पैदा हुई बेटी, द्रवपदी मुर्मुजी, आज देश की राश्पती है, और देश का नित्रुत्व कर रही है। ये भाजपा सरकारी है, जो देश भर में आदिवासी सिनानियों के, आदिवासी संस्कृती के भव्यस मारक बना रही है। ये ख्षेत्र सरदार गंजन सी कोर को और सरदार विष्णू सी गोंड की भूमी है। कॉंगरेस ने कभी ऐसे वीरों को याद नहीं किया। कुछ दिन पहले जेबलपूर में रानी दुर्गावती के शावरिय और गौंड संस्कृती को प्रदस्तित करने वाले भव्यस मारक का सिलान्यास करने का आप समने मुझे सवभाग्य दिया है। और कल जासा मैंने कहां पूरा बेश भगवान विर्शा मुंडा के जन्म दिवस को जन जातिय गवरव दिवस के रुप में मनाएगा। और कल जन जाते हैं गवरव दिवस पर आदिवासी समाज के विकास के लिए चोबीस हजार करोड रुपिय की एक बहुत महत्मन योजना भी केंद्र सरकार शुरू करने जा रही है। साथियों गरीब कल्याण की योजनाओं के लिए भाजपा सबसे आगे बढ़कर काम करती है। मेरे गरीब भाई बहुनों की चिंता को सबचते हुए हमने मुप्त राशन की योजना लागू की। आपको याद होगा कोरोना के समय कितनी भेंकर स्थिती थी, मौत मंडरा रहा था, दुनिया भर से मौत की खबरे आती थी।